मस्ते प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब, सब अच्छे हैं ना, आप सब का आज की कक्षा में मिलेनियम परिवार की तरफ से हारदिक स्वागत करती हूँ बच्चों, आपको याद है, आपने एक रंगीन कलम की कहानी सुनी थी, क्या आप दो राज़ते हैं वो कहानी मेरे साथ? तो बताईए मुझी कैसे थी वो कहानी? कमल उलाबी रंग का है, और केले का रंग है पिला, कान का रंग बताओ जी, और रंग विरंगी कलमे ले जाओ जी आपने तो कहानी बहुत अच्छे से मुझे सुनाई, आपको पता है न, इस कहानी से हमने कर से शुरू होने वाले चार नए शब्स देखे थे, कौन कौन से थे वो शाब? कमल, केला, कान, कलम, शाबाश! तो बच्चों, आपको पता है न, हम किस से लिखते हैं? हम पेंसिल से लिखते हैं, या फिर पेंसिल से लिखते हैं, तो आप क्या मुझे बता सकते हो, जब पें और पेंसिल नहीं बने थे, तो लोग किस के साथ लिखते थे? सोचो सोचो जरा सोचो नहीं बत अच्छेला मैम आपको बताते हैं यह देखिए क्या है यह पंक शाबाश आपको बता है जब पेन और पिंसिल नहीं थे तग लोग पंक के साथ लिखते थे आपको पंक के साथ लिखना आता है नहीं, आज गितिका मैम आपको सिखाएंगे कि पंक के साथ कैसे लिखते हैं इसके लिए आपको चाहिए एक पंक और एक कटोरी में पानी वाला कोई भी रंग तो इसकी नोग को, पंक की नोग को आपने इसके अंदर भी गोना हैं इस तरहें से और अब हम इसकी सहायता से एक स्पेज पर एक चित्र बनाएंगे तो बच्चो चलिए सीखते हैं कि हम पंक की सहायता से कैसे लिख सकते हैं अभी मैम एक चित्र बनाने जा रहे हैं आपको वो चित्र पहचाना है कि वो कौन सा चित्र है ध्यान से देखिएगा तो बच्चों पिल्चानिए ये कौन सा चित्र है शाबाश ये है कजे कलाम चलिए चलिए अब हम कवान भी लिखना सीखते हैं वो भी पंक की सहायता से देखा बच्चों आपने केसे हमने बीना पैंसिल और पैं की सहायता से एक पंक का इस्तेमाल करके एक चित्र और एक वर्ण लिखा तो बच्चों पिछली कक्षा में आपने क से शुरू होने वाले चार शब्द सीखे थे केला, कलम, कान, कमल और आपने बिन्दूं की सहायता से क की खोज की थी आज की कक्षा में हमने एक पंक का इस्तेमाल करके क का लेख सीखा है चलिए देखते हैं कार्य पत्रिका में आपने क का लेख के से करना है तो सबसे पहले एक सीधी रेखा, एक खड़ी रेखा, एक गोला और एक सीधी रेखा ले जाते हुए उसको इस तरह नीचे की और चलिए दुबारा देखते हैं एक सीधी रेखा, एक खड़ी रेखा, एक गोला और एक सीधी रेखा को इस तरह से नीचे की और तो ये है क का लेख तो बच्चों देगे कार्य पत्रिका को पूरा कीजिए और अपनी मैम को भीजिए क्योंकि आपकी मैम आपकी कार्य पत्रिका का इंतजार कर रही है मिलते हैं फिर नई कक्षा में तब तक के लिए धन्यवाद